आज का हमारा टॉपिक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कई बार ये बोर्ड इग्जाम में पूछा जा चुका है कि हाव भी डिस्टिंग्विस्ट बिट्विट्विन सचुरेटेड अन अंसचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बाइड केमिकली यानि आप ब्रॉमी वाटर जिसका नाम दिया गया है टैस्ट ठीक होता या ये जनली किस कलर का होता है रेड़ अ यह इसी के लिए से लिया उर्मीन ब्लास उट क्या बन घडिया तो मैद आपने लिया और इसमरें थोड़ा सा प्रॉमीन डाल दिया। लूंद दिया तो वह कैसा बन गया। even water बंगया यानी हमें क्या लेना है इसके लिए उस तरह से आपने लिया यहां पे आपने ब्रॉमीन प्लस वाटर जैसे ही आप ने लिया वह क्या बन जाएगा वह ब्रॉमीन वाटर हो जाएगा ठीकतल ऑफ पासopesिंटे रबे और को इसे को हम स्भशत करेंगे कि थी आहिगेए जैसे हमारे पास माली जे कोई Saturated Hydrocarbon है, ठीक है तो Saturated Hydrocarbon होता है, जिसे माली जे कार्बन है, इस तरह से भी Hydrogen लगा है यहां भी Hydrogen है यहां भी चाहिँ, यह हमें पता है जिए Saturated Hydrocarbon होता है ज्यादा रियक्टिव नहीं होता है इस वज़ा से जब इसके साथ इस तरह वियार टू यानि ब्रॉमीन वाटर जो है अब यहां आप लिग भी सकते हैं कि यह आपका क्या है मेथिन है और यह आपका क्या है ब्रॉमीन वाटर है ठीक ना एक को से अब यह जब आएगा इसके पास तो इसमें कोई रियक्शन नहीं होगा ठीक ना यहां कोई रियक्शन नहीं होने वाला है यानि ब्रॉमीन हमारा कहीं जाएगा नहीं ब्रॉमीन आपका वैसे ही रहेगा क्यों और जब ब्रॉमीन वैसे जिस कंटेनर में आपने यह लिया वो कंटेनर कैसा था वो कंटे तो क्योंकि ब्रोमीन है और यह सचुरेटेड़ है यह मतलब ज्यादा रियक्टिव नहीं होता है इस वजह से वह कोई कंबाइन नहीं करेगा और जो रेड ब्राउन कलर है वह वैसे ही कलर या इसका जो रिजल्ट में आपको यह दिखेगा कि कलर वैसे अभी रेड ब्राउन ह यानि कलर में कोई डिफरेंस नहीं जो ब्रोमीन मॉटर का यहां पे कलर था रेड ब्राउन ठीक ना वही कलर यहां भी आपको दिखेगा किसके साथ सचुरेटेड़ हैड्र कार्बन के साथ लेकित जैसे माल लेजिए आपने कोई इस तरह से सीच्टू डेबल बॉंड सीच तो यहां आपको पता है कि यह हमारे पास जो बॉंड है तो यहां पर होगा क्या दोनों ब्रेक होंगे और अल्टिमेटल इस तरह का एक आपको कंपाउंड यहां पर देखने को मिलेगा यह हमारा यहां पर हैड्रोजन तो पहले से था लेकिन जो ब्रॉमीन यह ज रहा और यहां पर नाम क्या देंगे इसको नाम पर देंगे रहें तो हम देखा यहां परॉमू कर लेंगे संकिन पहले ता वहीं गद्राण के बाद भी था लेकिन यहां पे तो कलर रहेगा डी-번 ब्रॉंग कंग डी-डी-डी-ड्राऊन ब्रॉमीन टार तिए इसके वाचे वाजा बावे रहे गा डी-डी pandemic ब्रॉमीन या पर रहे यहां पर दो सब्सक्राइब कर देगा तो हमारे पास दो सब्सक्राइब था ठीकिन हमने बारीबारी से ब्रॉमीन वॉटर में मिलाया एक बर मिलाया तो कोई फर्क ने पड़ा रेड ब्राउन कलर वैसे ही था तो हमें समझ में आ जाएगा यह अभी जो हमने मिलाया यह saturated था फिर हमने जब दूसरा substance उसमें मिलाया तो उसका red brown color गायब हो गया तो हमें समझ में आ गया कि यह unsaturated था इसी वज़े से इसने bromine से combine कर लिया तो उसका red brown color गायब हो गया तो इस वज़े से हम ये मतलब इसको chemical differentiate कर सकते हैं आप इसको घर में भी कर सकते हो कैसे कर सकते हो जब आपके पास घर में fat होगा, oil होगा है ना तो एड़ी आप bromine water ले लिजिए bromine water को fat में मिला दो तो fat हमारा आपने अभी देखा था कि saturated hydrocarbon होता है, solid state में होता जो हमारा fat होता है, saturated hydrocarbon होता है तो जब fat मिलाओगे bromine water में, तो वहाँ कोई color जैसे red brown था, वैसे red brown बाद में भी रहेगा, यानि उसका color गायब नहीं होगा, और जैसे ही color गायब नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब हो saturated hydrocarbon है तो इस तरह से हम कई तरह के reactions देख सकते हैं एक हम यहाँ पर question लेने वाले हैं, वो related है आपके Edison reaction से, जनली क्योंकि यहाँ भी जो आपने इसका color चेंज हो रहा था भी bromine का, वो क्या था Edison reaction का ही था, ठीक है अब जैसे माल लीजे, यहाँ पर कुछ compounds लिखे हुए है जैसे यहाँ पर लिखा है C2H4, C3H8, C4H10 या यह लिखा है C5H10, या यह लिखा है कि C3H4 इस तरह कई hydrocarbon दिये हुए है, यहाँ आप से question कर रहा है कि यह बताई, इन में से कौन ऐसा है जो Edison reaction देगा, ठीक है ना, question यह है कि इन सभी hydrocarbon में से कौन ऐसा है जो Edison reaction देने वाला है तो Edison reaction हमेशा किसकी property है, ध्यान रखना है Unsaturated की property है, ठीक है, यानि यदि वो unsaturated है, इलकीन और इलकाइन है तभी वो Edison reaction देगा, कभी भी आपका saturated compound reaction नहीं देगा ध्यान से देखो, इसमें saturated कौन है, देखो, saturated क्या होता है, एलकेन, Cn, H2n, प्लस 2 ठीक है न, देखो यह, C3, अब यहाँ 3,2 जा, 6,2, यानि यह आपका क्या हो गया यह आपका saturated hydrocarbon हो गया, C4, H10, यह भी क्या हो गया, saturated hydrocarbon हो गया C5, H10, अब यह नहीं है, C5, H10, ध्यान से देखो, तो यह आपका 5,2 जा, जज़ डबल, यानि Cn, H2n केवल है यह, यानि यह क्या है यह एलकीन है, C3, H4, यह आपका Cn, H2n, माइनस 2 है, यानि यह क्या है, यह एलकाइन है और इसमें आएंगे C2, H4, ज़स डबल है, Cn, H2n, यह क्या हो गया आपका, यह एलकीन हो गया तो हमारा एलकीन, यह एलकीन और यह एलकाइन, यह तीनों ही addition reaction देंगे यह क्या देंगे, addition reaction देंगे, जबकि यह दोनों हमारे नहीं देंगे तो इस तरह से भी question आ सकता है, तो आपके वोल इतना पता कर लो, भही जो एलकीन है, वो addition reaction नहीं देगा यह एलकीन यह एलकाइन है तो addition reaction देगा, ठीक है, उमिद करते हैं कि आपको यह समझ में आया होगा, यह यह वीडियो आपको पशंद आया हो तो इसको प्लीज आप लाइक करिए और चैनल पर दिन नए है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करिए, थैंकी सो मच झाल